इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से दूसरे मोबाइल की कॉल रिकॉर्डिंग को अपनी जीमेल आईडी में सेव कर सकते हैं। तो इससे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत है जिसका नाम है हिडन कॉल मैनेजर। तो आप देख सकते हैं मैंने पहले से इसको डाउनलोड किया हुआ है। 1.61 MB की ये एप्लीकेशन है। तो मैं अब इसको इंस्टॉल करता हूँ। तो ये छोटी सी एप्लीकेशन है, जैसे इंस्टॉल होती है मैं इसको ओपन करता हूँ और आपकी इसकी सेटिंग करके दिखाता हूँ। तो आपने ये वीडियो स्किप नहीं करनी, आपने शुरू से एंड तक ये वीडियो ज़रूर देखनी है। तो आपने भी इसी तरीके से इसकी सेटिंग करनी है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से मिलने वाली नहीं है, ये एप्लीकेशन आपको अलग से डाउनलोड करनी होगी। तो इस एप्लीकेशन का लिंक भी मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो इस एप्लीकेशन को आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके बाद जब आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे तो उसके बाद आपने इसको ओपन करना है। मैं यहाँ से इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो दो ऑप्शन आपको शो हो रहे हैं, तो आपने I agree वाले पे क्लिक कर देना है, आपने एग्री पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपने वो ईमेल आईडी यहाँ पे ऐड कर देनी है जिस पे आप अपनी कॉल रिसीव करना चाहते हैं किसी भी दूसरे मोबाइल पे जो आपने ये सेटिंग की है। आप अपने मोबाइल में भी इसको ऐड कर सकते हैं, अपनी भी कॉल रिकॉर्डिंग को सेव कर सकते हैं, या आप अपने किसी भाई के या दोस्त के मोबाइल में भी इस तरीके से सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने ईमेल आईडी दे देनी है। तो यहाँ पे मैं ईमेल आईडी राइट कर देता हूँ। तो जैसे ही आपने ये ईमेल आईडी ऐड कर देनी है, उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको एक और नेक्स्ट का ऑप्शन शो हो रहा है, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने डन पे क्लिक कर देना है। तो जब आप डन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपकी ये सेटिंग हो जाएगी। और यहाँ पे एक आपको ऑप्शन शो हो रहा है हाइड आइकन। तो हाइड आइकन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो आइकन होगा, जैसे दूसरी एप्लीकेशन का आइकन शो होता है तो उस तरीके से ये भी आइकन शो होता है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसका आइकन हाइड हो जाएगा, अब पता भी नहीं चलेगा कि ये एप्लीकेशन मोबाइल में इंस्टॉल हो चुकी है या नहीं हुई। तो इस तरीके से आप अपने किसी दूसरे मोबाइल में इसको हाइड कर सकते हैं इंस्टॉल करके, पता भी नहीं चलेगा कि ये इंस्टॉल हुई हुई है या नहीं हुई। मैं यहाँ से एक कॉल डायल करता हूँ आपको ये दिखाने के लिए कि किस तरीके से सेव होती है। मैंने ये छोटी सी कॉल रिकॉर्डिंग इसलिए की है कि ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि किस तरीके से ये सेव होती है। तो मैं अब इसको बैक कर देता हूँ। अब बैक करने के बाद जीमेल आईडी को ओपन करता हूँ। आपने उसी जीमेल आईडी को ओपन करना है जिस जो आईडी आपने ऐड की थी। तो इसके बाद मैं इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ।
तो जैसे मैंने इसको रिफ़्रेश किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो टाइम है वो भी शो हो रहा है। एक ग्यारह पे मैंने कॉल की है, तो यहाँ पे टाइम भी शो हो रहा है और उसकी ये सारी डिटेल शो हो रही है। तो इस तरीके से आपको डिटेल भी शो होगी और कॉल भी आपको यहाँ पे शो होगी जिस वक्त उसने कॉल की है। आप दूसरे अपने मोबाइल में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जिस भी मोबाइल में आपने इसको यूज़ करना है, इस तरीके से आपने सेटिंग की है, जिस तरीके से मैंने इसकी सेटिंग की है। और उसके बाद आपने अपने मोबाइल में ईमेल एड्रेस को ओपन कर लेना है जिसमें जिसका आपने दिया था, जो आपने ईमेल आईडी आपने यूज़ की थी या उसी उसी में आपने जीमेल आईडी को ऐड किया था। तो इस तरीके से आपने ये सब करना है। उसके बाद आपने व्यू डिटेल पे क्लिक कर देना है, तो यहाँ पे आपको उसकी डिटेल शो होगी। और इसके बाद व्यू सिक्योरिटी डिटेल है, तो आप इस पर क्लिक करके उसकी जो सिक्योरिटी को चेक कर सकते हैं। यूट्यूब पे क्योंकि मैं यहाँ पे प्राइवेसी का ख्याल करते हुए ये वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए मैं आपको इसकी मोर डिटेल नहीं शो करा सकता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको ब्लू कलर का लिंक शो हो रहा है और उसके नीचे एक लिंक दिया हुआ है, तो आप इस लिंक पे क्लिक करके आप इसकी मोर डिटेल चेक कर सकते हैं। इसकी जो रिकॉर्डिंग है कॉल की, तो वो भी आप डाउनलोड करके सुन सकते हैं। तो ये कुछ दिनों के लिए एप्लीकेशन फ्री है, उसके बाद इसके जो आपको।